हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग बात करेंगे blood bags के बारे में। इसमें सबसे पहले हम लोग देखेंगे इंट्रोडक्शन इसका, दूसरी बात कि इसमें कितने प्रकार के bags होते हैं और anticoagulant किस बैग में कौन सा anticoagulant प्रेजेंट होता है। तो सबसे पहले स्टार्ट करते हैं इंट्रोडक्शन से। Blood bag जो होते हैं वो स्पेशल टाइप ऑफ प्लास्टिक्स के बने होते हैं और जो blood bag होते हैं वो डिज़ाइन किए गए होते हैं blood को कलेक्ट करने के लिए, प्रोसेस करने के लिए और स्टोरेज करने के लिए blood और blood के कंपोनेंट को। ये जो होता है क्लोज सिस्टम के जैसे वर्क करता है और कंटामिनेशन के चांस को कम कर देता है। अब बात करते हैं हम लोग इसके क्लासिफिकेशन के बारे में। तो क्लासिफिकेशन इसका दो तरह से क्लासीफाई किया गया। सबसे पहले blood कलेक्टिंग कैपेसिटी के बेसिस पे क्लासीफाई किया गया दो टाइप्स में, जिसमें होता है 350 एम एल और 450 एम एल। और दूसरी होता है कि नंबर के बेसिस पे इसको क्लासीफाई किया गया single blood bag, double blood bag, triple blood bag और क्वाड्रपल blood bag के। अब हम लोग सभी blood bags के बारे में एक एक करके पढ़ेंगे, जानेंगे। सबसे पहले आता है सिंगल blood bag. इसमें जो होता है एक नीडल लगा होता है और सिंगल बैग होता है, जिसमें 60 गॉज का नीडल होता है और ये इसको हम लोग यूज करते हैं होल blood कलेक्शन के लिए। और इसमें हमारा CPDA solution होता है, anticoagulant होता है। ये अवेलेबल होता है 350 एम एल और 450 एम एल के कैपेसिटी में। इसमें SAGM नहीं, नहीं होता है। अब हम लोग बात करते हैं डबल बैग के बारे में। तो इसमें जो होता है दो bags के साथ में एक ट्रांसफ़र बैग होता है जिसमें SAGM होता है, जो कि आरबीसी के लाइफ स्पेन को बढ़ा देता है, 42 डेज़ कर देता है, 7 डेज़ बढ़ा देता है। ये जो होता है होल blood कलेक्शन के लिए भी यूज़ किया जाता है और टू डिफरेंट blood कंपोनेंट को सेपरेट करने के लिए भी यूज़ किया जाता है, जैसे में आर प्री आरबीसी और plasma. अब बात करते हैं ट्रिपल बैग blood bag के बारे में। तो इसमें तीन bags होते हैं, साथ में एक नीडल होता है। ट्रिपल बैग जो होता है उसमें SAGM साथ में रहता है और CPDA solution use होता है एज ए anticoagulant. इसमें जो होता है थ्री blood कंपोनेंट को हम लोग सेपरेट कर सकते हैं, जैसे में प्री आरबीसी, plasma और प्लेटलेट। और जो होता है इसमें प्राइमरी जो बैग होता है उसमें anticoagulant प्रेजेंट होता है। अब बात करते हैं क्वाड्रपल blood bag के बारे में। तो इसमें चार bags होते हैं, साथ में इसमें SAGM होता है जो कि आरबीसी के लाइफ स्पेन को बढ़ाता है और anticoagulant CPDA प्रेजेंट होता है 63 एम एल प्राइमरी बैग में। और ये जो होता है तीन डिफरेंट कंपोनेंट्स को सेपरेट करने के लिए यूज में लाया जाता है। बात करते हैं कुछ नए blood bags के बारे में जो कि रिसेंटली ईयर्स में इसको ऐड किया गया है, जिसे में ल्यूको रिड्यूस्ड blood bags के बारे में, जिसे में ये जो blood हो, blood bag होता है इसमें ल्यूको रिड्यूस्ड सेंसर लगे होते हैं जो कि ल्यूकोसाइट को फिल्टर करके blood को स्टोर किया जाता है।